Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
Motu Lala में आप लोगों का स्वागत है मित्रों। मेरे singh rashi वाले मित्र अपना जून दो हज़ार अठारह का मासिक राशिफल जानने के लिए व्याकुल होंगे। तो चलिए मित्रों, मैं आपको बताता हूं singh rashi का जून दो हज़ार अठारह का मासिक राशिफल। तो चलिए शुरू करते हैं। ये महीना आपके लिए सामान्य रूप से सुख शांति युक्त रहेगा। अपने प्रत्येक कार्य को समझदारी पूर्वक करें, जल्दबाजी से बचें। सामाजिक क्रियाकलापों में अभिरुचि कम होगी। लंबी दूरी की यात्रा पर जाने के योग बनेंगे। ऋण की समस्या यथावत बनी रहेगी और बहुत जल्दी हल होती हुई नजर नहीं आती। यदि आप व्यवसाय करते हैं तो आर्थिक सहयोग या भागीदारी के प्रस्ताव आ सकते हैं, जिन्हें आपको स्वीकार कर लेने चाहिए। अविवाहितों के लिए भी ये समय अच्छा है, जब एक दो विवाह प्रस्ताव अभी आने वाले हैं और ऐसा तब होगा जब आप किसी पार्टी इत्यादि में भाग लेंगे। पूर्वार्ध में कुछ इस तरह के शुभ समाचार मिलेंगे कि आपके उत्साह में वृद्धि होगी और कुछ कार्य आसानी से बनेंगे। आजीविका क्षेत्र में सुधार होगा और उत्तरार्ध में यश प्रशंसा होगी। पेट संबंधी रोग परेशान करेंगे और पदोन्नति संबंधी कोई बाधाएं यदि चल रही हैं तो वे थोड़े दिन और चलेंगी। बड़े भाई बहन के लिए समय कुछ कठिन है, यद्यपि उनको आर्थिक लाभ होगा। जीवन साथी के लिए समय अच्छा है, परंतु पुत्र की कार्यशैली समझ में नहीं आएगी और आप थोड़ा परेशान रहेंगे। पुत्र को स्वयं को भी कोई परेशानी हो सकती है। विवाद में या मुकदमे में जीतने का समय अभी नहीं आया है, अतः आपको थोड़ी प्रतीक्षा करनी चाहिए। आपके जोश एवं पराक्रम में वृद्धि होगी तथा भाग्य का सहयोग भी आपको मिलेगा। धार्मिक कार्यों में सक्रियता बढ़ेगी। तीर्थ यात्रा अथवा पर्यटन पर जाने की योजनाएं बनेंगी। घर में मांगलिक कार्यक्रमों के आयोजन की योजना भी बन सकती है। आय में वृद्धि के योग बन रहे हैं। पूर्व में जो आय से संबंधित समस्या हो रही थी वह अब दूर होगी तथा धन निवेश की परिस्थितियां भी बनेंगी। व्यापारी वर्ग को कारोबारी मामलों में सामान्यतः अनुकूल फल प्राप्त होंगे। नौकरी पेशा वर्ग के लिए समय शुभ बन रहा है। इन दिनों नौकरी परिवर्तन हेतु प्रयासरत लोगों को सफलता मिलेगी। आत्मविश्वास, स्वतंत्र ख्यालात और निश्चयात्मकता आपको जिंदगी के लिए बेहतर सोच से लैस करेगी। आप अपने घर के लिए आधुनिक उपकरणों और चीज़ों को लाएंगे और इन्हें जुटाने के लिए आपको अतिरिक्त कार्य करने की आवश्यकता होगी। यह समय इच्छा पूर्ति या सपने के सच होने का समय है। समय आपके पक्ष का है, अतः कई मतभेद उभरने से पहले ही खत्म हो जाएंगे। इच्छित जीवन शैली को कायम रखने के लिए कुछ कठोर फैसले लेने पड़ सकते हैं। यह सिर्फ स्वयं के लिए ही नहीं बल्कि प्रियजनों के लिए भी लागू होंगे।
आपका स्वास्थ्य कुछ नरम गरम रह सकता है, डॉक्टरी सलाह जरूर लें। तो मित्रों, इन सब बातों का क्या सार निकलता है? तो मित्रों, हम आपको बताते हैं कि इन सब बातों का आपके जीवन के अलग अलग पहलुओं पे क्या सार निकलता है। तो सबसे पहले बात करते हैं मेरे singh rashi वाले मित्रों के स्वास्थ्य के बारे में। स्वास्थ्य की दृष्टि से यह महीना आपके लिए सामान्य रूप से अच्छा रहेगा। स्वास्थ्य संबंधी कोई बड़ी परेशानी आदि होने की संभावना कम रहेगी। यात्रा करते समय स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। मित्रों, अब बात करते हैं आपके धन संपत्ति की। धनागम में सुधार होगा। रुके हुए व फंसे धन की प्राप्ति हो सकती है। काफी दिन से रुके हुए कार्य बनने की संभावना रहेगी। नए संपत्ति खरीदने के योग बनेंगे। इस संबंध में सगे संबंधियों की ओर से सहयोग प्राप्त होगा। मित्रों, अब बात करते हैं आपके कार्य व्यवसाय की। कार्यक्षेत्र में पहले की अपेक्षा स्थिति बेहतर होगी। अपने वरिष्ठ अधिकारियों के साथ तालमेल न बिगड़ने दें। अपने कार्यक्षेत्र में ईमानदारी पूर्वक कार्य करते हुए अच्छा व्यवहार बनाए रखें। मित्रों, अब बात करते हैं आपके प्रेम संबंधों की। प्रेम संबंधों में असमंजस जैसी परिस्थितियां उत्पन्न हो सकती हैं। धैर्यपूर्वक निर्णय लें, जल्दबाजी न करें। मित्रों, अब बात करते हैं आपके दाम्पत्य जीवन की। पति पत्नी के बीच सुख सहयोग बढ़ेगा। परिवार सहित किसी पर्यटक स्थल की यात्रा पर जाने के योग बनेंगे। मित्रों, अब हम आपको बताते हैं एक सुनहरा उपाय जिसे करने से आप अपना धन मार्ग प्रशस्त कर सकते हैं और जीवन में सुख समृद्धि आसानी से पा सकते हैं। तो वह उपाय है, मंगलवार के दिन हनुमान जी को चोला चढ़ाएं तथा प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ करें। तो मित्रों, मैं आशा करता हूं मैंने आपको उचित जानकारी दी होगी। देखते रहिए मोटू लाला। इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और अपने और अपने मित्रों का ज्ञान बढ़ाइए और देखते रहिए मोटू लाला। अपने सभी प्रश्नों का जवाब मुफ्त में पाने के लिए आप हमें संडे के लाइव सेशन में ज्वाइन कर सकते हैं और अपने सवालों का जवाब मुफ्त में पा सकते हैं। तो देखते रहिए मोटू लाला और अभी के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। नमस्ते।